प्रोटेस्ट किया, इलेक्शन कमीशन में हमारा जो कंप्लेन वो दायर किया। देखिए आप, Dilip Ghosh खुद फ्रस्ट्रेशन में है। वो जो आदि भाजपा और नई भाजपा का जो लड़ाई है, तो नई भाजपा उनको इंसल्ट करके, उनको इग्नोर करके, उनको जो पुराना जो सीट है उससे हटाकर दूसरे जगह भेज दिया है, भागो यहाँ से। तो उससे वो जो इंसल्टेड, इग्नोर्ड फील किया है, इंसल्टेड फील किया, उनका तो दम नहीं है, उनके पार्टी में उनका बेइज्जती हो रहा है, उसका प्रोटेस्ट करने का वो दम Dilip Ghosh के नहीं है। आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन वो अभी ममता दीदी के बारे में ये लूज टॉक कर दिया है, उसको क्षमा मांगना चाहिए।